नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूं मैं सिस्टमिक फंगिसाइड, जो कि हमारे पास है बायर का फॉलिक्योर, जिसमें कि हमारा टेक्निकल जो रहता है वो रहता है Tebuconazole पच्चीस पच्चीस पॉइंट नौ परसेंट इसी फॉर्म में। इसी के ऊपर आज दोस्तों पूरी फुल डिटेल में बात करने वाले हैं। आजकल बहुत सारे दोस्त जो बायर का फॉलिक्योर आता है उसकी जगह जो है बायर का ही जो बोनस आता है उसका भी इस्तेमाल कर रहे हैं। इसे अच्छे रिजल्ट्स उसमें भी मिल रहे हैं और टेक्निकल दोनों में सेम है, पर थोड़ी सी परसेंटेज की फॉर परसेंटेज का फ़र्क है और दूसरा थोड़ा सा उसमें फॉर्मुलेशन अलग है। दूसरा जो आपका रहता है वो एकदम से घुल जाता है आसानी से, हालांकि घुल तो ये भी जाता है, इसके भी अच्छे रिजल्ट हैं, ये नहीं कि उसके ही अच्छे रिजल्ट हैं, इसके भी अच्छे रिजल्ट हैं, तभी मार्केट में चल रहा है। बहुत सारे दोस्त इसको भी लेके आते हैं। तो उसी के लिए इस वीडियो को बनाया जा रहा है कि बहुत सारे दोस्तों को गाइड किया जाए कि किस तरीके से इसके रिजल्ट्स हैं, क्या क्या इसका इस्तेमाल किया जा सकता है, कब कब इसका इस्तेमाल किया जा सकता है और कितना डोज इसका रहता है दोस्तों। तो इससे रिलेटेड फुल वीडियो में बात होगी। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात कर लेते हैं कि इसको किन किन फसलों में इस्तेमाल किया जा सकता है। तो दोस्तों इसको बहुत सारी फसलों में इस्तेमाल किया जा सकता है, पर फिलहाल जो ख़ास तौर पर रिकमेंड की जाती है कंपनी की तरफ से जिन जिन फसलों में बताया जाता है वो आपकी आती है दोस्तों। एक तो इसको मिर्च में इस्तेमाल किया जा सकता है, मूंगफली में, धान में, प्याज में, सोयाबीन में और उड़द वर्गी यानी कि दलहन में इसका आप इस्तेमाल कर सकते हो, जिससे ही बहुत सारे आपके फंगस को ये कंट्रोल करता है। और भी बहुत सारी फसलों में इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ज़्यादातर जैसे गेहूं में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, बैंगन में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, टमाटर में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है, शिमला मिर्च में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और भी बहुत सारी फसलों में, बागवानी क्षेत्र में आप इसको सेब वगैरह में इस्तेमाल कर सकते हैं। पर दोस्तों ध्यान में रखने योग्य बात यह है दोस्तों कि इसको आपने हार्वेस्टिंग के वक्त बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है। जब आपका तोड़ान चल रहा होता है, आपकी फसल जो है कटाई के लिए तैयार होती है, जैसे आपका धान, मान लीजिए आपका धान की कटाई के लिए तैयार होने वाला है, उस वक्त इसका बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है। ख़ासतौर पे ज़्यादातर इसका मूंगफली में बहुत लंबा टाइम पीरियड रहता है दोस्तों, लगभग जो है तीस से चालीस दिन का टाइम पीरियड आता है, जिसके अंतराल अगर आप इसको मूंगफली की जब खुदाई करते हो, मूंगफली को निकालते हो, उससे लगभग जो है चालीस दिन पहले इसका इस्तेमाल करना रहता है। और सेब वगैरह में वैसे रहता है दोस्तों, लगभग जो है पंद्रह से बीस दिन पहले आपने इसका इस्तेमाल करना रहता है। धान वगैरह में, दालों वगैरह में लगभग जो है पंद्रह से बीस दिन पहले इसका इस्तेमाल करना रहता है। जब आपकी हार्वेस्टिंग चल रही होती है उस दौरान इसका जो है इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। आप इसका इस्तेमाल जो है जैसे आपकी फ्लावरिंग स्टेज स्टार्ट हो जाती है उसके बाद इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। हल्के हल्के फ्रूट बनना शुरू होते हैं उस वक्त इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्लावरिंग स्टेज से पहले इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। ख़ासतौर पे ज़्यादातर इसके रिजल्ट्स जब आपका मौसम बरसाती रहता है या बारिश का मौसम रहता है उस दौरान इसके बहुत लंबे समय तक के जो है रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं।
और हार्वेस्टिंग के दौरान इसलिए मना कर रहा हूँ दोस्तों क्योंकि इसके जो कुछ अवशेष रहते हैं वो फसलों में रह जाते हैं लंबे समय तक, क्योंकि ये अंतर्वाही फंगिसाइड है, यानी कि सिस्टमिक इंसेक्ट फंगिसाइड है। तो वो फसलों के अंदर इसके कुछ अवशेष रह जाते हैं जो कि हम हार्वेस्ट करते हैं और बाज़ार में जो बिकने जाता है उसके बाद जो है इंसान इन्हें खाते हैं, हम इन्हें खाते हैं, तो इससे जो है मानव जाति को काफ़ी नुकसान होता है। जो अवशेष हैं वो हमारे अंदर चले जाते हैं जब खाते हैं हम तो, जिससे कि हमारे काफ़ी जो है इंटरनल ऑर्गन्स को जो है काफ़ी डैमेज पहुंचता है। तभी करके सरकार ने कुछ जो फंगिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स, जो कुछ पेस्टिसाइड्स से पीछे उनको बैन किया था। ज़्यादातर जो बैन लगा था वो ज़्यादातर जो था धान में किया गया था, क्योंकि बहुत सारे दोस्त जो है जब उनका ब्लास्ट लगता है, रस्ट वगैरह लगता है, तो वो जब धान तैयार हो जाता है कटाई के लिए, उससे लगभग पाँच दस दिन पहले, पाँच सात पहले दिन पहले ही जो है उसमें छिड़काव करते हैं, क्योंकि धान में जो है बहुत लंबी अवधि रहती है, लगभग जो है पंद्रह बीस तीस दिन का टाइम पीरियड रहता है कटाई से पहले जो है फंगिसाइड का छिड़काव करने का। और आपने भी ध्यान योग्य रखने बात यह है दोस्तों कि जब भी आपका धान जो है कटाई के लिए तैयार होता है तो लगभग जो है उससे बीस दिन पहले तक कोई भी जो है उसमें फंगिसाइड या इंसेक्टिसाइड का इस्तेमाल को जो है अवॉइड करना है बिल्कुल ही, जिससे कि उसमें कोई भी अवशेष ना आए और आगे जो है मानव जाति को कोई उससे नुकसान ना हो। दोस्तों ये तो बात होगी दोस्तों प्रिकॉशंस की, तो अब बात कर लेते हैं कि ये कौन कौन से फंगस को कंट्रोल करता है। दोस्तों ये बहुत सारे फंगस को आपका कंट्रोल करता है, Fruit Rot को आपके कंट्रोल करता है, Powdery Mildew को कंट्रोल करता है, आपका Tikka and Rust को कंट्रोल करता है, Purple blotch जो खास तौर पे जो है जाम बैंगनी धब्बे, पर्पल जैसे कलर के धब्बे जो प्याज में लगते हैं, उस चीज़ से उसकी रोकथाम करता है। ब्लास्ट को कंट्रोल करता है, Sheath Blight वगैरह जो आपका हो जाता है, Anthracnose (Pod Blight, इन चीज़ों को कंट्रोल करता है। लीफ स्पॉट वगैरह जो आपके पत्तियों में धब्बे पड़ते हैं, जो रस्ट आपका लगता है, धान में आपका Sheath Blight लगती है, उस चीज़ को कंट्रोल करने में ये बहुत ही ज़्यादा सक्षम है और लंबे समय तक इसको कंट्रोल करता है, क्योंकि करेगा ही दोस्तों, एक तरह से सिस्टमिक फंगिसाइड है और फसलों में भी काफ़ी लंबे समय तक जो है अंतर्वाही अंदर ही उनके अंदर बह के जो है ये फंगस को रोके रखता है। और एक तो आपका लगा हुआ फंगस है उस चीज़ को भी ये कंट्रोल करता है, अगर लगने वाला है पहले ही आप इस्तेमाल करते हैं तो ये उस चीज़ को भी रोकता है काफ़ी लंबे समय तक। अगर लगने वाला है, लगा लग चुका है, उन सभी चीज़ों को ये कंट्रोल कर लेता है पूरी तरह से, तो और आपकी फसल को नुकसान होने से बचा लेता है। और दोस्तों इसका प्राइस की बात कर लेते हैं तो प्राइस लगभग सौ एम एल की जो पैकिंग पड़ती है आपकी, लगभग टैग प्राइस है जिसमें तीन सौ सत्तर रुपये दिया गया है, तो तीन सौ साढ़े तीन सौ के आसपास आपको मिल जाएगी। और पाँच सौ एम एल की जो आपकी बॉटल रहती है, कैनी रहती है, वो आपको पड़ जाएगी लगभग टैग प्राइस पंद्रह सौ रुपये के आसपास दिया जाता है, पर सौ दो सौ रुपये ऊपर नीचे हो जाता है, इतना आपको मिल जाएगा। एग्जैक्ट मैं नहीं बता पाऊँगा, आप अपने बीज भंडार या फिर ऑनलाइन साइट्स में चेक करके इसको ले सकते हो, परचेज़ कर सकते हो। रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे हैं, पर आजकल इसकी जगह नया जो है बोनस भी बायर कंपनी का ही मार्केट में अवेलेबल है। आप दोनों में से कोई भी इस्तेमाल कीजिए, अच्छे रिजल्ट्स आपको दोनों के देखने को मिलेंगे।
और जो दोस्तों इसका डोज रेट रहता है, डोज स्प्रे डोज रेट रहता है, वो आपका चलता है एक एम एल पर लीटर पानी में। यानी कि आपका सोलह लीटर का टंकी है तो सोलह लीटर उसमें सोलह एम एल ही फॉलिक्योर डलेगा। बीस लीटर की टंकी है तो बीस एम एल ही फॉलिक्योर डलेगा। आप अगर आप ड्रम में बनाते हो, एकड़े के हिसाब से करते हो तो दो सौ लीटर का ड्रम है तो उसमें दो सौ एम एल ही आपका फॉलिक्योर डलेगा। तो इसी के साथ दोस्तों अपना अमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर कोई सवाल या सुझाव रहता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।